जे तौनू चावल खाने पसांधन पर तुसी चावल खान तू डर दे हो ता ए रेसिपी तोडे लेई है सस्रिकाल जी पंजाबी आयर्वेदिक रसोई वीच तोड़ा स्वागत है मैं हाँ डॉक्टर गगन प्रीत कौर आज असी अपनी रसोई दे विच स्वादिष्ट पुलाओ दी रेसिपी बनावांगे जिदे ले मैं कुछ खड़े मसाले ले रही हैं एक असी पतीला ले लमांगे जिदे विच खड़े मसाले पादियांगे दो तिन लॉंग, एक तेज पत्ता, एक छोटा टुकडा दालची नीदा, दो तिन कालिया मिर्चा ते एक मोटी इलाइची इस तरहां जो भी खड़े मसाले तो डिकोल हन, उनना नू तुसी पैन दे विच पालवो, एदे विच असी क्यों नहीं पाया, असी सुक्का ही इनननू रोस्ट कर लमांगे एजड़े मसाले ने इनननू चावला दे विच जरूर पॉना चाहिदा है, इदिनल चावल हजम होन दे विच बहुत असान हो जान देने, कोई भी वात नहीं कर दे अपने पेट दे विच जाके, ते असानी नाल बिलकुल पच जान देने, गैस नहीं बनाँदे पुलाओ बनाँदी रेसिपी दे लेई, असी एक बोल जेड़ा है, चावल लेया है, एक वड़ी कटोरी चावल असी लेले ने, इनननू दो तिन वरी तो उन्तो बाद दो टाई कंटे लेई प्योंके रख दिता सी, हुन ए उपपर वाला पानी जेड़ा है, ओ असी कट दे ते उस्तो बाद पिज्जे होई चावलां दा इस्तिमाल करांगे, चावला नू भी प्योंके रखना जरूरी है, ताकि इनना दा जड़ा मंड है उपपर वाला ओ निकल जाए, हुन चावला नू असी थोड़ा जया रोस्ट कर लवांगे, पतील ले दे विच पाके, ते न नाल ही असी थोड़ा जया पानी गरम कार लवांगे, जेडा सानू इनना चावला नू पकौन लेई चाहिदा है, पानी असी जरूरत तों ज्यादा पामांगे, जिनना पानी चावला नू पकौन ते लगता है, उस तों जादा पानी दे विच असी चावला नू पकामांग नाल ही असी एदे विच लोड अनुसार सेंदा नमक पाद यांगे चाफला दा मंड कड के खुले बर्तन दे विच चाफला नू पकॉना ही चाफला नू पकॉन दी आयरवेदिक विदी है क्योंकि तुसी वेख्या होना है कि अक्सर जदों भी कद यसी कुकर देविच चावल बनाओंदे हां तो आपस विच जुड़जे जानदेने जे तुरंत ना जुड़े होन ता कुछ देर बाद वो तो अनू जुड़े होई हलवे दी तरह ही मिलनगे क्योंकि मंड समेत पकाए हुई चावल कफ दा कारण हुंदे ने पेट नू दूशित करन दा कारण हुंदे ने पेट दे विच आम पैदा कर दे हां चावला नू उबाल आ गया है हुण असी चावला नू चंगी तरह पकन लई सिम गैस ते अद्दा का टकन लगाके रखते आंगे जे तो नू बहुत ज़्यादा खिले खिले चावल चाही देने तुसी चौन्दियों क्यों बिल्कुल भी ना पुरन ता उन्ना नू बिना टकन तो खुला ही पकाओ हुण असी पुलाव लई सबजियां दी त्यारी कर दे हां पुलाव बना ले लेई मैं इत्थे हरा प्याज, गोबी, मटर ते गाजर ए चार सबजियां दा इस्तिमाल कार रही हां तुसी अपनी पसांदियां कोई वी सबजियां ले सकते हूं ते उन्ना नू बरीग-बरी काटके पुलाव दे लेई वर्थ सकते हूं हुन असी एक कडाई ले लमांगे, कडाई नू एक छोटा चम्मच के ओदे नाल चोपड लमांगे, ते एदे विच असी थोड़ा जीरा पा दे आंगे मैं उन्ने ही क्योदा इस्तिमाल कार रही हां जी दे विच जीरे नू असी पुन सकते हुई है, जीरा जिमें ही तड़क जानदा है तुरंत एदे विच सबजियां पा दे आंगे, ते सबजियां नू असी तेज गैस ते 5-7 मिंट ले सेक लमांगे, ताकि उन्ना दे विच क्रंच आजवे, क्योंकि जीरा तुरंत शुरू तो ही सबजियां नू टाक दे आंगे, ता सबजियां बिल्कुल मैश हो जानगे, इस कारके पहला तेज गैस ते 5-7 मिंट सबजियां नू सेक लवो हुन स्वार्द्य अनुसार असी एदे विच नमक पा देंगे, ते उस तो बाद इन्ना नू टाक के 5-7 मिंट ले होर पका लमांगे, नमक दी मात्रा हुन बिल्कुल काट रखनी है, क्योंकि चावला दे विच वी असी नमक पाया हुया है हुन साड़े जड़े चावल ने ओवी बिल्कुल त्यार हो चुके ने, चावला दे विच जेडा एक्स्ट्रा पानी है, उनू असी एक पतीले दे विच बार काड लमांगे, ते उनू असी मंड दे तौरते वर्तांगे ये चावला नो पकान दा बहुत ही ज़ादा वद्या तरीका है, इस तरह पकाये होई चावल ना ता वेट नो वदाओंदे ने ना ही डाइबटीज दे रोगया लेई माडे हन, हर कोई बिमार व्यक्तिवी इस तरह चावल पकाके खा सकदा है मैंनू चावल थोड़े सौफ्ट चाई दे सन इस करके विच्चो विच्चो मैं इननू टाक के पकाया है, क्योंकि मैंनू ए लगदा है कि जिनना सौफ्ट खाना असी अपने पेट दे विच खान दे हां, ओनिया ही नरम साडियां अंतडियां रेंदियां हन, पर जे तो अन मैंनू बिल्कुल खड़े खड़े चावल पसांधन ता इननू टाक के ना पकाओ, हुन असी ए सारा मंड एस तरीके नाल एक पतीले दे विच कड लवांगे, आयुर्वेद विच चार प्रकार्दियां खास प्रविचारनावा बारे वर्नन है, ओदन, विलेपी, पेया, मं मंड जेडा हुन्दा है, ओ पचंदे विच सब तो जादा हलका हुन्दा है, ति बहुत सारी रोगां विच इस मंड दा इस्तिमाल किता जान्दा है, आईबियस दे रोगी, ग्रैनी दे रोगी, जिनना दा पेट अकसर खराब रहन्दा है, ओनना लई ए मंड जेडा है, ओ बहुत ही जादा फायदे मंद हुन्दा है, जिनना इस्तियानू लिकोरिया दी प्रॉब्लम रहन्दी है, यानि के सफेद पानी दी समस्या है, ओनना लई वी ए मंड बहुत जादा चंगा है, जेड़े लोग वेट लॉस कार रहेंने, ओनना लई वी ए मंड जेडा है, इस त्री रोगां विच खास करके प्रदर रोग ब्लीडिंग दा जादा होना सफेद पानी दा जादा होना ती या फिर योनी दे विच कंडू यानि के खुजली होना इस तरीके दिया बिमारियां दे विच ए बहुत वदिया है एदा इस्तिमाल किस तरह करना है ये मैं वीडियो दे अंत ते दसांगी होन असी अपनी पुलाओ दी रेसिपी नो कंप्लीट कर दे हां साड़ी सबजी जड़ी हो बिल्कुल बन के तियार हो गई है असी एदे विच होन कुछ मसाले पाद्यांगे जिमें की जादा मसाले में एदे विच नहीं इस्तिमाल करांगी बस थोड़ी जही लाल मिर्च थोड़ी जही काली मिर्च ते थोड़ा जया पुन्या होया जीरा पाउडर बस एन्नेक ही मसाले जिड़े ने ओ एदे विच मैं पाऊंगी बाकी साबत खड़े मसाले दा फ्लेवर असी पहला ही चावला नो पकॉन लगे दे चुके हां ते इस तो जादा मसाले दी सानो जरूरत नहीं जे असी एन्नो एक हैल्दी फूर्ड दी तरह बनाऊना है जादा मसाले वी पेट नो तंग कर दे हन बस हुन साड़ा जेड़ा पुलाओ है ओ बिल्कुल रेड़ी है असी एदे विच चावला नो मिक्स कर देंगे ते इस सबजियां वाला हैल्दी फुलाओ बहुत ही पॉस्टिक है इदे विच बहुत सारी यां सबजियां ने इदा मंड असी बार कर दिता है इदे विच कोई कलेद नहीं है चाहे तुसी वेट लॉस कर रहे हो चाहे तुसी डाइबटीज दे रोगी हो तुसी इस चावला नो बिना ऐसे चिंता दे, खा सकते हो एक होर जरूरी गाल की तो डी हेल्थ नू कोई भी नुकसान नहीं कर सकता इस पुलाओ देनाल तुसी थोड़ा जेई लसी ले सकते हो या फिर तुसी कोई भी दाल या सबजी भी ले सकते हो एक कंप्लीट मील है तो डे डिनर लेई या फिर लंच दे लेई इदा मतलब ए है कि इनू स्नैक्स देत हन ओहो चावल दे नाल नाल रोटी भी खान यानि के दोना चीज़ा नू खान ए चावल हुन बिलकुल ही नामातर एक चम्मच के ओदे विच त्यार होई हन सव करन दे टाइम ते असी एदे विच उपर थोड़ा जय क्यों जरूर पाके खामांगे क्योंकि जिवें की मैं त पादा होया की जेड़ा है उता नू नू नुकसान नहीं करदा सगों बहुत जादा फाइदे करदा है ओल्ड एज दे लोका नू भी खाना चाइदा है प्रेग्डेंसी विच्वी थोड़ा बहुत खाना चाइदा है फीमेल्स नू भी खाना चाइदा है ते मेल्स नू भी खाना चाईदा है सबनों खाना चाईदा है एक या दो चम्मच की तुसी खा सकते हो हाँ शुरुवात तौरते जदो तौर वेट बहुत जादा है एक डेड़ मीना तुसी अपना वजन कटाओ ते फिर की नू शुरू कार देओ क्योंकि बिल्कुल की बंद करके असी कोई भी ट्रीटमेंट नहीं कार सकते आहिरवेदिक ट्रीटमेंट देविच क्रित जेड़ा है की है ओधी बहुत जादा महतता है होन एक खास बेंती करना चौन दी हां कि जेड़ा नंबर में तो अनू दित्ता होया है ओधा इस्तिमाल किरपा करके ओही लोग करन जेड़े अपनी बिमारी बारे कुछ पुछना चौन्दे हन या इलाज करोना चौन्दे हन ते दूसरी गल ए है कि तुसी उस नंबर ते कोई वी कॉल ना करो सिरफ वट्सप मैसेज राही पहला एपोइंट्मेंट ड़ो उस तो बाद ही तो अनू गल करन दा टाइम दिता जाएगा साड़ा जेडा चावल है वो बिल्कुल रेडी हो चुक्या है ते इस सर्फ करन दिले ही त्यार है हुन असी जान दे हां कि असी मंड दा इस्तिमाल किस्तना करना है एक पैन नू बिल्कुल अद्दक चमच की देनाल चोपड लवो एदे विच थोड़ी जई हींग ते थोड़ा जया जीरा पादेओ ते जिवें ही हींग ते जीरा साड़ा तड़क जाएगा तुरंत उदे विच मंड पादेआंगे जेडा मंड असी चावला दे विच्चों कड़्या सी वो काफी गाड़ा है ते नमक उदे विच अल्रेडी हैगा ही है क्योंकि मंड जेडा हुंदा है वो ब तो दुगनी मात्र दे विच हो जाएगा या फिर जे तुसी एक गलास मंड ले लो ते अद्दा कलास ही पानी मेक्स कर लो इस करके उनुपतला करके ही वर्तना है एक तरह दा चावल दा सूप बन जाएगा जे तुसी दो लिटर भी बना के रख लेंदे हो तो जिनना नूँ आईबियस दी प्राबलम है जिनना दा पेट बहुत जादा अकसर खराब रहेंदा है ओ एदा इस्तिमाल वार वार कर दे रहें कंटे रेट बाद जदों भी पानी पीना है तो वो इस पानी दा इस्तिमाल कार सकते ने लिउकोरियां वालियां पैना भी इस दा इस्तिमाल कार सकते ने उनना नूँ प्रदर रोग दे विच बहुत ही जादा अराम आएगा जेडे लोग वेट लॉस कार रेने ओ वी जदों पुख लग दी है इस मंड दा इस्तिमाल कार सकते ने खाना ना खाओ एक वरी खाना खालवो उस तो बाद दिन दे विच तिन चार वार इस मंड दा इस्तिमाल कारो ये तो डी पुख नु शान्त करेंगा तौडी एErणरजी नू लो नी होन देगा तौडी अंदर करन दे लेई पॉष्टिक पाणी दा इस्तिमाल करो पचन दे विच बहुत हलका है इतो तक कि जिनना नूँ दस्त लगी होवे या जेड़े बच्चया नूँ वी दस्त लग जान दी है उनना नूँ वी एनू देना चाहिदा है ता दस्त जेड़ी है बहुत जल्दी ठीक हो जान दी है एदे विच असी थोड़े जे तनिये दे पत्ते भी पादे आंगे ए अगनी नूँ तेज करन वाला एक बहुत ही वद्या ड्रेंक बन गया ए अगनी दीपन ड्रेंक है उमीद है कि आज ता ए वीडियो भी तो नूँ बहुत पसांद आया होवेगा चैनल नू ए खोड नवी वीडियो देनाल तर तक ले सश्रीकाल